नमस्कार, मैं हूँ श्वेता सिंह और आप देख रहे हैं aaj tak. एक तरफ देश का मिजाज जो aaj tak ने परखा है, दूसरी तरफ बिहार का मिजाज जिसके लिए अभी बारह तारीख तक का इंतजार भी करना है। और इन्हीं सब मुद्दों पर बातचीत के लिए इस समय बिहार के उप मुख्यमंत्री Samrat Choudhary हमारे साथ हैं।
जी नमस्कार।
बहुत स्वागत है। ये ट्रेडमार्क है आपकी पगड़ी और ट्रेडमार्क है वो सवाल भी जो पूछे जाते हैं आपसे इस पगड़ी के बारे में, लेकिन इसकी एक अलग विवेचना आपने प्रस्तुत की है।
नहीं देखिए, स्पष्ट है, मैं तो ये बिहार में ये पगड़ी नहीं है, आप क्योंकि खुद भी बिहार से हैं तो ये मुरेठा है हमारा, और मुरेठा परिश्रम का, मजदूरी का प्रतीक होता है।
मुरेठा है।
अचानक पिछले साल मेरी माँ हमको छोड़कर चली गई, तो उसके बाद क्योंकि सर मुड़ाते हैं हम लोग सनातन धर्म में, उसके बाद मैंने मुरेठा बांधना शुरू किया था। फिर इस कार्यक्रम को आगे बढ़ते गए और लगातार, क्योंकि संकल्प हमने उस लिया कि बिहार में सरकार के बदलाव तक मैं इस पूरे मुरेठा को प्रयोग करूँगा और मैं करता हूं।
नहीं, पर आपने एक नया वो भी दिया ना इसको कि अगली सरकार BJP की बनेगी, ये कहकर।
नहीं नहीं, मैंने ये कहा है कि भारतीय जनता पार्टी आज गठबंधन में, लेकिन आगे ये संकल्पित रहना होगा।
हाँ,
जिस तरह हम 70 वर्ष में 370 नहीं भूले, 40 वर्षों में राम मंदिर नहीं भूले, 400 वर्षों से प्रभु श्री राम के लिए लोग, सनातन के लोग इंतजार करते रहे, हम भी भाजपा को जब तक बिहार में स्थापित नहीं करेंगे तब तक संकल्पित रहना है।
यानी एक ऐसे दौर को आप देख रहे हैं जहां पर एकला चलो रे होगा।
नहीं, एकला दौर नहीं चलेगा। अभी तो आदरणीय नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री हैं, उनके नेतृत्व में काम करना है, लेकिन नीतीश कुमार जी के बाद भी तो भारतीय जनता पार्टी चलेगी। तो हम तो भारतीय जनता पार्टी को आगे पूर्ण बहुमत की सरकार जरूर बनाएँगे,
तो ये उसका संकल्प है,
एकदम होना ही चाहिए।
संपूर्ण बिहार में हर सीट पर आप मजबूत करना चाहते हैं BJP.
एकदम 243 सीटों में 200 से अधिक सीट जीतने का संकल्प है।
तो एक तरह से बात तो ये भी हो ही जाती है कि बिना पार्टनर के भी BJP आगे भविष्य अपना
नहीं, आगे भविष्य तो सभी पार्टी सोचते हैं। नीतीश जी की भी पार्टी जब चालीसों सीटों पे तैयारी करती है, लोजपा भी अभी 11 सीटों पे तैयारी कर रही है, उपेंद्र जी भी 7-8 सीटों पर तैयारी कर रहे हैं। तो सीटें जब तक एक दूसरे तैयारी नहीं करेंगे तो जिताने का ताकत कहां से आएगा?
पर ऐसा कोई कोई करार, कोई मतलब कोई कलह है, कोई मन में कोई बात?
नहीं नहीं, कोई कोई कलह नहीं। देखिए, मैं तो स्वयं ही कह रहा हूं कि डेढ़ साल हम लोग नीतीश कुमार जी से लड़े और आज सबसे बगल में बैठकर मेरे को ही सरकार में काम करना है, भाजपा का प्रतिनिधित्व करना है। इसलिए बिहार श्रेष्ठ हो, बिहार विकसित हो, क्योंकि लंबा इंतजार है हमारा, इतना बड़ा इतिहास आज हम उस जगह पर नहीं पहुंच पा रहे, तो हमारे लिए चिंता का विषय है, no doubt।
Mood of the nation हम करते हैं, एक सर्वे हमारा होता है जिसमें देश भर के अलग अलग राज्यों में लोग क्या सोच रहे हैं। तो आज की तारीख में अगर चुनाव हो तो बिहार के अंदर भारतीय जनता पार्टी या यूं कहें एनडीए जिस रूप में दिखाई दे रही है उसमें BJP तो अपनी सभी सीटें पिछली बार जो निकाली थी वो निकालते हुए दिख रही है, लेकिन अगर पूरे एनडीए को देखें तो 32 सीटें ही एनडीए के पास दिख रही हैं, जो कि पिछली बार उनचालीस थी और आरजेडी गेन करता दिख रहा है।
नहीं, आरजेडी गेन नहीं करेगा श्वेता जी, एकदम स्पष्ट रही है। क्योंकि देखिए, बिहार में अपराधी के प्रतीक है लालू जी, गुंडों के प्रतीक। हम स्पष्ट है, बिहार में किसी से पूछिएगा, बालू माफिया, शराब माफिया और जमीन माफिया, ये तीनों मिलेंगे। इसलिए बिहार में लालू जी को वोट नहीं दे सकता है, एकदम स्पष्ट है। यहां अभी गठबंधन हमारे शुरू हुए हैं, आगे एक से डेढ़ महीने में आपको 40 से 40 सीट दिखने लगेगी, क्योंकि यह शुरुआत है हमारा। और हम अभी 32 यदि दिख रहे हैं तो आपको आगे के दिनों में उनचालीस में तो कोई डॉट ही नहीं है, चालीसवां सीट भी जीतना हमारा लक्ष्य है।
पर ये किस आधार पर आप कह सकते हैं?
देखिए, मैं लंबे समय से लालू जी के साथ भी काम किया हूं, मैं लालू जी को भी चिंता हूं। डेवलपमेंट कोई इशू ही नहीं है, आरक्षण कोई इशू ही नहीं है। उनके लिए जीवन में किसी को आरक्षण नहीं दिया, सिर्फ अपने परिवार, सिर्फ अपने बेटा बेटी पत्नी, इससे ज्यादा उनका कोई जीवन नहीं है। बिहार की जनता जानती है। देखिए, कोई काम करिएगा उसी के आधार पर वोट तो लीजिएगा। ठीक है, जाति जातियों में आप खिला सकते हैं, लेकिन जातियों के बाद भी काम करने पड़ते हैं। लोगों का अट्रैक्शन दिखाना पड़ेगा कि हमने रोड बनाया, सड़क बनाया, बिजली दिया, पानी पहुंचाया, काम करने पड़ेंगे। लालू जी ने पंद्रह साल, आप क्यों नौकरी करने दिल्ली गई? इसलिए गई कि बिहार में रोजगार नहीं था, क्योंकि लालू जी ने स्थिति ही बर्बाद कर दी।
पर ये आरजेडी की तरफ से तो कहा जा रहा है कि सत्रह महीने में तेजस्वी यादव ने इतिहास रच दिया है।
तेजस्वी यादव को तो पता भी नहीं होगा जिस डिपार्टमेंट का, वो बेचारा हिसाब दे रहा है। शिक्षा विभाग में उसके मंत्री ने दस्तखत किया है कि नहीं किया है, वो तो पहले उनसे पता कीजिए।
नौकरियां नहीं दी हैं उन्होंने, जो पर नौकरियां दी गई हैं आरजेडी।
उसको पता भी नहीं होगा बेचारे को। ये मैं छोटा भाई है, मैं जानता हूं, वो उसको पता भी नहीं होगा कि उस डिपार्टमेंट में उसके मंत्री ने दस्तखत किया है कि नहीं। नहीं तो कन्फेस कराइए, राजद के मंत्री ने तो दस्तखत ही नहीं किया जिसपे नौकरी की बात है।
2021 में हमने विज्ञापन निकाला एनडीए की सरकार ने। उसके बाद जब हुआ, जब ये नियुक्तियाँ हुई तो मुख्यमंत्री जी ने सीधा उस फ़ाइल पर दस्तखत करके नियुक्ति कराया। इसको तो पता भी नहीं होगा, ये मैं कह रहा हूँ। और नियुक्ति जिसकी बांटी, उसका विज्ञापन भी डेट देख लीजिएगा, आपको पता चलेगा कोई इक्कीस में निकला था, कोई उन्नीस में निकला था, कोई बीस में निकला था, कोई बाईस में निकला।
आरजेडी कहती है कि लालू परिवार से भारतीय जनता पार्टी इतनी डरी हुई है कि ईडी का इस्तेमाल, सीबीआई का इस्तेमाल उनके खिलाफ किया जा रहा है।
देखिए, लालू जी इकलौता इकलौता मुख्यमंत्री हैं, रहे हैं, जिन जो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उनके पार्टी के प्रधानमंत्री थे, तब से वो जेल जा रहे हैं। इसलिए ये कहाँ से प्रश्न उठाते हैं? और जिस व्यक्ति के नेतृत्व में वो काम कर रहे हैं, rahul gandhi जी के, वही तो है जिन्होंने ऑर्डिनेंस फाड़ा और लालू जी मुखिया भी नहीं बन सकते। तो भाई ये पहले तो उनको जवाब देना चाहिए ना कि जनता दल की सरकार में वो जेल गए, सीबीआई तब से उनके पीछे है, और आज यदि जब लालू जी मुख्यमंत्री बने तो चारा खा गए, रेल में गए तो नौकरी खा गए, तो ये तो पूरा देश जान रहा है।
तो आप कह रहे हैं कि पार्टी लालू यादव ही संभाल रहे हैं, तेजस्वी नहीं कर रहे हैं।
तेजस्वी है कौन? सिर्फ उत्तराधिकारी है, नथिंग एल्स। उसका क्या दायित्व है ये तो बता दें, कौन काम किया हो? सिर्फ एक व्यक्ति, सिर्फ लालू प्रसाद जी, नथिंग एल्स।
और उनकी बेटी ने बहुत अपनी नाराजगी जाहिर की थी सोशल मीडिया से।
करना ही चाहिए, स्वाभाविक है। बे, बेटी स्वाभाविक है श्वेता जी, किसी के पिताजी पर किसी की सरकार, भाई का सरकार चला जाए तो बहन को दुख होगा ना।
नहीं नहीं, आ, आप लोगों पर नाराजगी ना कि नहीं, उन्होंने कहा कि बीमार हैं लेकिन उनको एक अटेंडेंट भी उनके साथ नहीं जाने दिया गया पूछताछ के लिए जब जा रहे थे।
नहीं नहीं, ये देखिए, कोर्ट में दे के आते हैं कि मैं राजनीतिक कार्य नहीं करूँगा, यहाँ आके राजनीतिक कार्य करता है। भाई आराम करें ना, हम लोग भी चिंता कर रहे हैं। कोर्ट ने, ये इसी सरकार के कोर्ट ने इनको इलाज कराने के लिए सिंगापुर भेजा, ऐसा नहीं है कि नहीं भेजा। जहाँ लालू जी को इलाज की जरूरत है पूरा इलाज किया जाएगा और दूसरा भी इलाज किया जाएगा।
दूसरा इलाज मतलब?
अरे भाई, जब कानून का राज स्थापित करने के लिए भ्रष्टाचारी को तो जेल में भी रखना पड़ेगा ना। जो व्यक्ति ही भ्रष्टाचार के प्रतीक हो तो उस पर इलाज तो करना ही पड़ेगा।
ये आप लोग जनता को आश्वासन के तौर पर बोलते हैं या फिर नेताओं को चुनौती के तौर पर?
नहीं, आप तो एकदम देखिए, स्पष्ट रखिए, लालू जी एक पहले नेता हैं बिहार में जो पंजीकृत अपराधी हैं, जिनके, जिनको रिकॉर्ड में सात बार सजा हुई है। कोई नेता नहीं आपको मिलेगा। इनके समय में चारा खा गए, अलकतरा खा गए, नौकरी खा गए, अब इसके बाद बचता क्या है?
इन लोगों के पास एक ही कार्ड है, विक्टिम कार्ड, कि मेरे पिताजी, मेरी माँ को फंसाया जा रहा है। अरे तो बताओ ना, एविडेंस कहाँ से आया?
तो आपको लगता है ये जो सात सीटों की बात हो रही है, आरजेडी नहीं जीतेगी?
नहीं, जनता का भरोसा तब होगा जब लालू जी को ये बताना पड़ेगा कि मैं जनता के लिए काम कर रहा हूं। मोदी जी का कोई पॉकेट नहीं है। नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हैं, पॉकेट नहीं बता पाए। नीतीश कुमार जी भी लंबे समय से काम कर रहे हैं, कोई व्यक्ति आज तक नहीं बता पाया कि इनका पॉकेट क्या है। देखिए, राजनीति करने के लिए यदि हम समाज के उत्थान के लिए काम कर रहे हैं तो आगे आपको बताना पड़ेगा जनता को हम ये काम कर रहे हैं। लेकिन सिर्फ यदि मैं हटूं, मेरे परिवार के बच्चे आ जाएं, मेरी बेटी आ जाए, मेरा बेटा, ये जनता नहीं, इसको नहीं टॉलरेट कर सकती। और कोई काम नहीं करना। तेरह चौदह पंद्रह महीने की सरकार रही, काम तो करना ही पड़ेगा।
ओबीसी आरक्षण और जातीय जनगणना का जो मुद्दा है, नीतीश जी ने तब इस बारे में काम किया, बातें की जब उनका गठबंधन अलग था। rahul gandhi ने भी क्रेडिट लिया इसमें कि उनकी तरफ से बहुत प्रेशर किया गया था। नीतीश
rahul gandhi का बेचारे कौ खो नहीं जानते होंगे, वो जानते ही नहीं होंगे बिहार के बारे में, उनको क्या पता है बिहार के बारे में, तो उनको पता भी नहीं होगा। जहां तक नीतीश जी का मामला है, एक बयान आप बता दीजिए जिसमें उन्होंने ये कहा हो कि भाजपा ने इसका खिलाफ किया हो। और मैं सरकार में शामिल था, सरकार में बैठकर हम लोगों ने कैबिनेट से पास करके जाति आधारित सर्वे कराया। तेजस्वी यादव तो विरोधी दल के नेता थे, तो इनको बेचारे को क्या पता है, और ना इनके पास वो डिपार्टमेंट था ये बता सकते हैं। ये मुख्यमंत्री जी का प्रस्ताव था जिसको भाजपा ने माना 2022 के बीस जून में, 22 या 23 जून का समय होगा, जिसमें हम लोगों ने प्रस्ताव को स्वीकृत किया और पूरे प्रदेश में जाति आधारित गणना हुआ।
मतलब आपको जो कांग्रेस और आरजेडी चुनौती देते हैं कि BJP तो चाहती ही नहीं है जातीय जनगणना।
नहीं, अब आ रहा हूं आरक्षण।
हाँ,
आरक्षण इस देश में जब जब लागू हुआ श्वेता जी, तब भाजपा या जनसंघ का राज रहा। उन्नीस सौ बावन में चलता हूं, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सरकार में, मंडल कमीशन, लालू यादव जी क्या थे उसमें, सिंपल एमपी, 143 मात्र सांसद हुआ करते थे बीपी सिंह जी के पास, और चौरासी सांसद भाजपा का। श्रीमान rahul gandhi जी के पिताजी ने कितना लोकसभा में पानी पी पी के गाली देने का काम मंडल कमीशन में किया, यह पूरा इतिहास जानता है, पूरा देश जानता है। आप समझिए कि मंडल कमीशन को पास कराने में लालू जी का तो कोई रोल ही नहीं था। बीपी सिंह जी प्रधानमंत्री थे, 143 सांसद मात्र हुआ करते थे और चौरासी सांसद भारतीय जनता पार्टी का श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी और आदरणीय आडवाणी जी के नेतृत्व में था, समर्थन दे के पास कराया गया। मंडल भी हम और कमंडल भी हम हैं।
आरक्षण बिहार में लालू प्रसाद जी पंद्रह साल बिहार के मुख्यमंत्री रहे। एक व्यक्ति का नाम बता दे जिसको आरक्षण दिया हो। ना ओबीसी को, ना दलित को, ना पिछड़ा को, ना अति पिछड़ा को, ना स्वर्ण जो स्वर्ण महिलाओं को आरक्षण भी था वो भी खत्म लालू प्रसाद जी ने कर दिया। और जब 2001 में पहली बार पंचायती राज का चुनाव हाईकोर्ट के आदेश पर हुआ तो ना दलित को आरक्षण था ना ओबीसी को आरक्षण। लालू जी बोलते बहुत अच्छे हैं, करते कुछ नहीं।
नहीं तो प्रधानमंत्री ये क्यों कहते हैं कि देश में केवल दो जातियाँ हैं, अमीर और गरीब?
नहीं, एकदम ठीक कर रहे हैं। देखिए, अब इस देश में, क्योंकि आप देखेंगे नरेंद्र मोदी जी ने इसको प्रूफ किया, पहले दलित और एसटी समाज के लोगों को आरक्षण मिला, फिर ओबीसी को आरक्षण मिला, फिर ईबीसी को आरक्षण प्रदेश में मिला, फिर स्वर्ण के जो गरीब हैं जिसको कोई आरक्षण इस देश में नहीं है, वैसे वर्ग को भी आरक्षण प्रधानमंत्री ने दिया। इसके बाद लगा कि जब अब देश में तो सिर्फ गरीबी बचा है तो गरीब ही इस देश का आरक्षण होना चाहिए, इसमें कहीं दो मत है।
तो एक तो कर्पूरी ठाकुर को सम्मान, उसके बाद जो ओबीसी वर्ग को लेकर कोशिशें BJP की तरफ से दिख रही हैं, आपको लगता है पूरा समाज आपसे रिझ रहा है और आपके साथ खड़ा रहेगा? हालाँकि ये भी हकीकत है कि ओबीसी वोट की जब बात आती है तो BJP ही पहली पसंद बनती है।
ये उसका कारण है, भारतीय जनता पार्टी लगातार इसमें काम भी कर रही है। पहले लालू जी इसको ऐलान करके बोलते थे कि ये उच्च जाति की पार्टी है, दूसरे वर्गों को ही सिर्फ देखती है, लेकिन ऐसा नहीं है। भाजपा में प्रधानमंत्री ही स्वयं पिछड़ी जाति से आते हैं, गृह मंत्री, उसके प्रदेश के सभी टॉप लीडर्स आप देखेंगे, सभी लोग जो या तो स्वर्ण जाति से हैं या ओबीसी से हैं, दलित से हैं, तो स्वाभाविक है सबका सामंजस्य करने का काम भारतीय जनता पार्टी करती है। किसी एक वर्ग की पार्टी नहीं है, ये सबका साथ सबके विकास की बात करती है।
तो आपको नहीं लगता है कि इन बातों से सवर्ण समाज जो है आपसे नाराज होगा चुनावों से पहले?
नहीं नहीं, देखिए, अब सबको साथ लेने की बात नहीं कर, आरक्षण तो नरेंद्र मोदी जी ही ने दिया ना, जो वर्ग किसी तरह के आरक्षण में नहीं था उनको आरक्षण की कैटेगरी में लाया। कोई ऐसा गरीब जो 8 लाख तक जिसकी आमदनी है, चाहे वो ओबीसी हो चाहे वो स्वर्ण हो, सबको आरक्षण बराबर है। तो स्वर्ण समाज नाराज क्यों होंगे, ओबीसी समाज क्यों नाराज होंगे?
तो अदालत की तरफ से ये जो सुझाव रहा, जो टिप्पणी कहें सुझाव कहें कि जिनके परिवार में फायदा मिल चुका है उन्हें अलग हटना चाहिए, आपकी इस पर सोच?
देखिए, मेरा स्पष्ट मानना है कि जब तक इस देश में गरीबी है और जब तक लोग पिछड़े हैं तब तक आरक्षण जारी रहना चाहिए।
अच्छा, बिहार की राजनीति पर आते हैं और यहाँ की जो व्यवस्था है, जो बारह तारीख जिसमें एक अहम क्रम है आपका, थोड़ा सा ऐसा क्या थोड़ा नर्वसनेस दिख रहा है क्या? मतलब आप लोग की गिनती अपनी पूरी करने के लिए?
किस चीज का नहीं नहीं, देखिए, बेसिकली स्पष्ट है, दो पार्टी की सरकार है। जनता दल यूनाइटेड के पास 45 है और 78 भारतीय जनता पार्टी के पास, 123 होता है।
कोई गलत करना चाहेगा, जो राजद बोल रहा है, तभी तो कोई चीजें गड़बड़ाते हैं। स्पष्ट सरकार को कोई बदमाशी करना चाहे, तंग करना चाहे, तभी गड़बड़ होती है, जो खेला करने का शब्द प्रयोग हुआ।
हम्म।
राष्ट्रीय जनता दल को खुद ये पता होना चाहिए कि उनके विधायक उनके साथ रहेंगे कि नहीं रहेंगे, ये उस दिन ये इंतजार करना होगा। मैं जानता हूं लालू प्रसाद जी को मैं सड़क पर तक ला चुका हूं, मैं जानता हूं उनको, रोड पर टला चुका हूं, इसलिए लालू जी जानते हैं हमको कि वो हम क्या कर सकते हैं।
मतलब तो खेला, खेला करने वाले हैं आप लोग।
नहीं नहीं, हम लोगों को कोई जरूरत ही नहीं है श्वेता जी। मैंने तो कांग्रेस लोगों ने कहा कि कांग्रेस के विधायक को हैदराबाद घुमाने ले जा रहे हैं, हमने कहा हमको वोट की ही जरूरत नहीं है। सरकार यदि बनानी है तो दो पार्टी, एक सौ तेईस एमएलए, तीसरी पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा जो जीतन राम मांझी के, उनके सहयोग से हम एक सौ अट्ठाईस एमएलए हैं, हम क्यों खेला करेंगे? जिनको डर लगता है, क्योंकि जिन्होंने भ्रष्टाचार किया है, तो उनकी फाइलें तो खोलनी होगी ना।
जीतन राम मांझी का नाम आपने लिया तो वो नाराज थे, वो मंच से बोल रहे थे कि क्या यही मंत्रालय है जो मिल सकता है,
क्यों नाराज होंगे? नहीं नहीं, देखिए एकदम जो उनका सम्मान है बिहार की राजनीति में, उनका सम्मान बरकरार रहेगा।
मतलब मंत्रालय नहीं बदलेगा,
मंत्रालय तो मिला ही है, सम्मान बढ़ेगा।
सम्मान, वो खुश हो जाएँगे उस सम्मान से।
नहीं नहीं, एकदम हम लोगों के गार्जियन है, हम तो उनके नेतृत्व में काम किए हैं, हमारे मुख्यमंत्री रहे हैं, एकदम उनके, उनका जो समाज में प्रतिष्ठा है उसको और बढ़ाने का काम भाजपा करेगी।
और तेजस्वी का मतलब क्या होता है जब वो कहते हैं कि 12 तारीख को,
तो पता चल जाएगा आपको बारह को। देखिए ये लोग, जो व्यक्ति काम नहीं करता है वो खेला करने में पसंद करता है, तो यहाँ खेला कौन करेगा, कौन राजद के साथ जाएगा, किसको चुनाव हारना है? जो जाएगा वो तो बेचारा सोचेगा चुनाव ही हार जाएँगे। इसलिए राजद के लोग ही कहीं वोट नहीं कर दे भारतीय जनता पार्टी एनडीए की सरकार को, नीतीश जी की सरकार को, ये दिन इंतजार करना होगा।
पर स्पीकर ने छोड़ा नहीं है पद अपना।
मत करे। देखिए वो तो टाइम फ्रेम है, चौदह दिन के बाद जो संसद की प्रक्रिया होगी, विधानसभा की प्रक्रिया होगी, उसके हिसाब से कानून बनेंगे।
एक आखिरी सवाल, जो सीट का बंटवारा होना है उस पर बहुत चिंता होगी, उससे
नहीं, कोई चिंता नहीं। देखिए हमारे यहाँ सारे चीजों के लिए कमिटीज हैं, राष्ट्रीय स्तर पर भी कमिटीज है, प्रदेश स्तर पर भी कमिटीज है। तो इसको राष्ट्रीय स्तर पर इन चीजों को देखा जा रहा है, तो राष्ट्रीय स्तर पर जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में जो टीम है वो इसको तय करके, जैसा सीट तय करके हम लोग को बताया जाएगा, उसके बाद आगे काम करें।
दो समस्या लग रही है। एक तो BJP ने अपने लिए टारगेट 370 कर लिया है, तो यानी कि सीट आपको चाहिए, लड़ेंगे तभी तो जीतेंगे।
हम्म।
और दूसरा, पार्टियों की संख्या बढ़ गई है गठबंधन में,
कोई दिक्कत नहीं होगा, सबका सामंजस्य होगा,
समाधान हो जाएगा या
सबका सामंजस्य होगा।
सामंजस्य है, उसी में समाधान।
एकदम सामान्य, एकदम 40 सीट ही है, 40 में ही सबको मिलकर लड़ना है।
तो अभी मतलब 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले तो कुछ परिवर्तन नहीं होने वाला है। नीतीश जी भी कह चुके हैं कि अब नहीं बदलूंगा, अब साथ रहूंगा।
नहीं नहीं, नीतीश जी ने लंबा समय बिहार के लिए काम किया है और श्री बाबू के बाद ये पहले मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने काम किया है।
हम्म।
इससे मैं कभी डिफर नहीं किया जीवन में, आज भी डिफर नहीं करता
और एक दफा उन्होंने मतलब इस, इस तरह के भी संकेत आए थे कि शायद बिहार के चुनाव साथ में कराना चाहें, पर उसमें काफी समय बाकी।
नहीं, यदि नीतीश कुमार जी चाहें तो हम स्वागत करेंगे।
आप लोग तैयार हैं उसके लिए एकदम।
नहीं, हम तो भारतीय जनता पार्टी तो 24 घंटे एक एक कार्यकर्ता तैयार रहता। नीतीश जी का आदेश होगा तो जरूर हम तैयार हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।
ठीक।
तो ये Samrat Choudhary जो कि बिहार के नए उप मुख्यमंत्री हैं, बिहार के बारे में, गठबंधन के बारे में और एनडीए की सीटों के बारे में बात करते हुए हमसे। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.